देखिए, बिल्कुल यहाँ पर चर्चा केवल बगावत की नहीं है, बगावत से पहले कदम क्या होगा? बगावत से पहले पशुपतिनाथ पारस का कदम ये होगा कि वो केंद्रीय मंत्री के पद से इस्तीफा दे देंगे। अब चर्चा इस बात की भी है और ये चर्चा इस कदर है कि आज ही के दिन यानी कि गुरुवार के दिन ही पशुपतिनाथ पारस अगर ये फैसला लेंगे तो वे आज ही के दिन केंद्रीय मंत्री के पद से इस्तीफा दे सकते हैं। और खबरें यहाँ पर ये तक आ रही हैं कि महागठबंधन के कई नेता हैं जिनके साथ वे लगातार संपर्क में बने हुए हैं। और सीधी चीज़ देखिए, ChiragPaswan को लेकर भी यही कहा जा रहा था, जिस तरीके से वो दो से ज़्यादा सीटों की मांग रख रहे थे और यह संभावना थी कि बीजेपी एक से ज़्यादा सीट नहीं देगी। ऐसे में चर्चा थी कि ChiragPaswan महागठबंधन का दामन ना थाम ले। अब जब लगभग ये साफ हो गया है कि हाजीपुर समेत चार अन्य और सीट, हाजीपुर समेत चार अन्य और सीट ChiragPaswan को भारतीय जनता पार्टी आला कमान ने सौंप दी है, ऐसे में यहाँ पशुपतिनाथ पारस के खाते में कुछ भी नहीं बच जाता। अब उनका यहाँ तय माना जा रहा है कि वे यहाँ पर NDA गठबंधन से इतर हटके महागठबंधन का रुख कर सकते हैं और आज ही के दिन यहाँ केंद्रीय मंत्री के पद से भी इस्तीफा दे सकते हैं। इसमें प्रमुख भूमिका, प्रमुख आधार इसमें यही बन रहा है कि जिस तरीके से सीट शेयरिंग बिहार में NDA गठबंधन के तहत बीजेपी ने किया, उसमें उन्हें वो तरजीह नहीं दी गई है जो उनके भतीजे पशुपति पशुपति के भतीजे ChiragPaswan को दी गई। आप देखिए जिस तरीके से सोलह सीटों पर जेडीयू चुनाव लड़ती नजर आएगी, सोलह पर ही बीजेपी चुनाव लड़ेगी। इसके अलावा पांच सीटों पर हमें अब ChiragPaswan की LJP दिखेगी। साथ ही एक सीट पर यहाँ पर हिंदुस्तान आवाम मोर्चा है और एक सीट पर यहाँ पर आरएलएम यानी हिंद उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी है। अब इस सब के बाद जो पूरा सियासी गणित ये बैठते हैं, इसके बाद भी एक सीट बाकी है। अब ये एक सीट किसके खाते में जाएगी? क्या एक सीट यहाँ पशुपतिनाथ पारस के लिए बीजेपी ने संजोग कर रखी है या फिर ये एक सीट बीजेपी आला कमान ने यहाँ हिंदुस्तान आवाम मोर्चा को भी अगर दे दी है तो क्या ये वीआईपी के लिए बचा करके रखी है? और कुल मिलाकर अगर बचाई भी है, उपेंद्र कुशवाहा के लिए नहीं बचाई है यहाँ पर, तो अगर ये कुल मिलाकर के बचाई भी है यहाँ पशुपतिनाथ पारस के लिए, तो वे एक से संतुष्ट नहीं है, क्योंकि कहीं ना कहीं वो लगातार ये तर्क देते नजर आ रहे हैं कि वर्तमान में उनके पास पांच विधायक है, माफ कीजिए पांच सांसद वर्तमान में उनके पास है। तो कुल मिलाकर के अब बिल्कुल भी यहाँ संभावना नहीं है कि पशुपतिनाथ पारस NDA का कुछ और वक्त तक भी अब यहाँ हिस्सा रहेंगी।